Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज इस वीडियो में बात करते हैं kshar sutra के बारे में। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि kshar sutra क्या होता है, ठीक है ना, किस तरह से बनता है और कितने दिन लगते हैं इसको बनने में, और किन किन बीमारियों में, किन किन व्याधियों में इसका यूज़ किया जाता है, और कितना खर्चा इसमें आता है कराने में, और क्या सेम डे पेशेंट जो होता है अपने घर चला जाता है सर्जरी के, और क्या इसमें पेन बहुत ज़्यादा होता है या नहीं होता है। तो ये सारी की सारी डिटेल आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अगर इन सभी चीज़ों को आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। और वीडियो को पूरा देख स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट और जानते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल से। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं kshar sutra होता क्या है। तो दोस्तों क्षार का मतलब होता है कोई भी एल्कलाइन मटेरियल है, और सूत्र का मतलब होता है कोई थ्रेड, कोई धागा, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है, एक धागा लिया जाता है और उस पर क्या होता है, एक तरह से मेडिकेटेड ये धागा होता है और उस पर परत चढ़ाई जाती है, उस पर लेयर चढ़ाई जाती है जो आयुर्वेदिक ड्रग्स होती है उनकी। तो बात करते हैं सबसे पहले कि किन किन व्याधियों में इसका यूज़ कर किया जाता है, उससे पहले जानते हैं कि ये बनता कैसे है। तो सबसे पहले बात करें तो दोस्तों सबसे पहले आपने देखा होगा कि एक थ्रेड लिया जाता है, ठीक है, जिसकी जो मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है पाँच किलोग्राम होती है, मतलब वो पाँच किलो का वेट बियर कर सके, तो इस तरह का एक थ्रेड, लाइनिंग थ्रेड लिया जाता है, ठीक है ना। सर्जिकल लाइन नंबर ट्वेंटी का लाइनिंग थ्रेड इसमें लिया जाता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले बनाने के लिए आपको लेना क्या है, तो सबसे पहले दोस्तों लिया जाता है इसमें अपामार्ग क्षार। तो दोस्तों अपामार्ग का प्लांट आपने देखा होगा, उसके पूरे के पूरे प्लांट को लिया जाता है और उसको एक तरह से जलाया जाता है। जलाने के बाद जो भस्म बनती है, जो राख मिलती है, उसको क्या करते हैं दोस्तों, उसको एक अच्छे से स्वच्छ पात्र में लिया जाता है। इसके बाद उसमें छः गुना जल उसमें डाला जाता है और उसको 21 बार छाना जाता है अच्छे कपड़े से, ठीक है ना। 21 बार छानने के बाद क्या जा, क्या जाता है उसको दोस्तों, मंद अग्नि पे उसको रखा जाता है और जब तक उसका जो जितना भी जल है, जलीयांश है, वो पूरा का पूरा ख़त्म नहीं हो जाता तब तक उसको अग्नि पर रखा जाता है। और जब वो उसका महीन पाउडर के फॉर्म में फॉर्म में वो आ जाता है तब उसको उतार लिया जाता है। तो सबसे पहली चीज़ हो गई दोस्तों, ये अपामार्ग क्षार हो गया। दूसरी चीज़ जो दोस्तों इसमें ली जाती है वो है स्नूही क्षीर। स्नूही का आपने प्लांट देखा होगा, तो उसमें क्या होता है दोस्तों, उसका क्षीर लिया जाता है, ठीक है ना। तो लिया कब जाता है दोस्तों, ज़्यादातर ये समय में लिया जाता है सुबह के समय, सूर्योदय से पहले, जब सूरज उगता है तो उससे पहले ये लिया जाता है, ठीक है ना। और ये क्या होता है दोस्तों, निकलने के तुरंत बाद, ये निकालने के तुरंत बाद ये एक तरह से गाढ़ा हो जाता है, जम जाता है। तो इसलिए जब इसका इस्तेमाल किया जाता है तभी, जब इसकी आवश्यकता होती है तभी इसको लिया जाता है, ठीक है ना।
तो आपने ले लिया स्नूही क्षीर का भी आपने संग्रहण कर लिया, उसका भी कलेक्शन आपने कर लिया, ठीक है ना। ठीक है, तो अब आपको करना क्या है, आपको लेना होता है एक kshar sutra कैबिनेट, ठीक है ना। kshar sutra कैबिनेट मतलब क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो धागा है, जो सर्जिकल जो थ्रेड है, उसको क्या जाए, उसको इसमें बांधा जाता है, ठीक है ना। बांधने के बाद क्या किया जाता है दोस्तों, उस पर क्या होता है, आप गोज पीस की सहायता से सबसे पहले क्या किया जाता है, जो स्नूही क्षीर है, स्नूही क्षीर की एक लेयर, एक परत उस पर चढ़ाई जाती है, ठीक है ना, अच्छे से एक परत चढ़ाई जाती है। और ऐसा रोजाना किया जाता है करीब ग्यारह दिन तक, रोज एक परत चढ़ाई जाती है और ग्यारह दिन तक एक एक परत चढ़ाई जाती है स्नूही क्षीर की, ठीक है ना। तो ग्यारह परत हो गई स्नूही क्षीर की। ग्यारह दिन के बाद क्या किया जाता है दोस्तों, इसमें ग्यारह दिन के बाद इसमें लिया जाता है स्नूही क्षीर और प्लस जो अपामार्ग क्षार आपने बनाया है उसको लिया जाता है। फिर इसके बाद इससे क्या होता है, गोज पीस की सहायता से ही दोनों को क्या किया जाता है, पहले स्नूही क्षीर फिर आपका अपामार्ग क्षार, इन दोनों की परत चढ़ाई जाती है। इनकी जो दोनों की परत चढ़ाई जाती है वो सात परत सात दिन तक चढ़ाई जाती है, ठीक है ना, रोज एक एक लेयर चढ़ाई जाती है, तो ठीक है ना। इसके बाद जो तीसरे नंबर पर आता है दोस्तों, आपको लेना होता है क्या, स्नूही क्षीर और इसके साथ साथ लेना होता है हरिद्रा, हल्दी, टर्मेरिक, ठीक है ना, ये ली जाती है। तो इसकी जो होती है तीन परत तीन दिन तक चढ़ाई जाती है, ठीक है ना दोस्तों। तो ये हो गए टोटल इक्कीस परत। ये जो होता है मल्टीपल जो सॉरी सर्जिकल जो ये थ्रेड है, इस पर जो होता है मेडिकेटेड मेडिकेशन लगाई जाती है आयुर्वेदिक, इक्कीस दिन तक इक्कीस लेयर इस पर चढ़ाई जाती है, ठीक है ना। तब ये बनता है आपका मेडिकेटेड थ्रेड, तब ये बनता है आपका kshar sutra. इसके बाद इसको क्या किया जाता है, जो आपका जो kshar sutra कैबिनेट है उसमें इसको रखा जाता है और वहाँ पे उसमें एक लाइट होती है जिसकी वजह से स्टरलाइज हो जाता है, जो निर्जंतुकरणी हो जाती है, जिससे बैक्टीरिया कोई भी मतलब इसमें इन्फेक्शन ना रहे, तो उसको इससे रिमूव कर दिया जाता है। तो ये आपका पूरा का पूरा हो गया kshar sutra बन के तैयार। अब बात करें दोस्तों किन किन व्याधियों में इसका यूज़ किया जाता है, किन किन बीमारियों में, तो दोस्तों जितनी भी एनोरेक्टल डिसीज होती हैं, गुदा मार्ग की जितनी भी व्याधियाँ होती हैं, उन सभी में kshar sutra का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे सबसे पहले पाइल्स हो गया, मेनली फिस्टुला हो गया, फिशर हो गया, इसके साथ साथ जो पाइलोनिडल साइनस है उसको रिमूव करने के लिए, इसके साथ साथ जो वार्ड्स हैं, जो मस्से हैं, उनको रिमूव करने के लिए kshar sutra का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो बात करें इसके सर्जरी होने के कितने दिन बाद जो पेशेंट अपने घर जा सकता है, तो दोस्तों सेम डे पेशेंट चला जाता है। ये केवल और केवल जो इसकी जो ड्यूरेशन है kshar sutra की, वो बीस से तीस मिनट के अंदर ये आसानी से हो जाता है। और इसके बाद जो कुछ डॉक्टर मेडिसिन देते हैं उसके बाद जो पेशेंट अपने घर जा सकता है, ठीक है ना। बात करें दोस्तों इसके प्राइस की, तो अलग-अलग सेंटर पर इसका अलग-अलग प्राइस होता है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि इसके इतना ही प्राइस है, तो अलग-अलग सेंटर पर अलग-अलग होता है। सबसे मेन जो सबसे खास बात होती है दोस्तों kshar sutra की, वो होता है कि इसका जो सक्सेस रेट है वो बहुत ज़्यादा हाई है, और जो इसका जो रिकरेंस रेट है किसी भी फिस्टुला फिशर में जो इसका रिकरेंस रेट है वो बहुत ही ना के बराबर होता है। तो इसलिए आयुर्वेद में दोस्तों इसका बहुत ही अच्छे से वर्णन किया गया है और बहुत ही अच्छे इसके बेनिफिट होते हैं। एनोरेक्टल की सभी व्याधियों में आप इसका इस्तेमाल किए कर सकते हैं, ठीक है ना। और एक चीज़ और, अपने आप से या खुद मेडिकेशन ना लें। अगर आपको ये एनोरेक्टल कोई भी डिसीज़ है तो आप ये स्वयं से खुद से आपका मेडिकेशन ना लें, अच्छे से अच्छे अपने डॉक्टर के पास जाएं, जो प्रोक्टोलॉजिस्ट हैं, ठीक है ना, उनके पास जाएं। अगर आपको ये सभी समस्या है तो वो जाके, ये क्षार सूत्र विशेषज्ञ हैं उनके पास जाएं तो वो आपको आसानी से ये प्रोसेस कर देंगे और आपको इस बीमारी से परमानेंटली आपको राहत दिला देंगे। दोस्तों इसमें जो थ्रेड जो बदला जाता है, वो जो बदला जाता है दोस्तों, वो आपके वीकली बदला जाता है, मतलब सात दिन के बाद जो थ्रेड है वो बदला जाता है, क्योंकि जब वो क्या होता है, जब वो ढीला हो जाता है तो उसको दोबारा से टाइट करके बांधा जाता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये था क्षार सूत्र के बारे में पूरी डिटेल। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करें ताकि सबको इसके बारे में जानकारी मिल सके। तो I hope video आपको अच्छी लगी होगी। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे हेल्दी।